Hi students, welcome to the channel. Coming back to the topic that is introduction to hub. In the previous video हम लोगों ने डिस्कस किया था कि Hub जो है वो फिजिकल लेयर पे काम करता है एंड जो बेसिक डिफरेंस होता है हब्स एंड रिपीटर्स में, एक की पॉइंट के बेस पे हम लोगों ने वो भी डिस्कस किया था, ठीक है। सो अब हम लोग नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया था कि हब्स जो होते हैं उनकी कुछ अरेंजमेंट होती है, ठीक है। जैसे कि बेसिकली हम लोग स्टार टोपोलॉजी को फॉलो करते हैं। अब स्टार टोपोलॉजी क्या होती है, सिंपल मैं आप लोगों को बेसिक सा बता देती हूँ कि टोपोलॉजी, ठीक है, टोपोलॉजी का मतलब होता है अरेंजमेंट, ठीक है। अरेंजमेंट यहाँ पे है कंप्यूटर सिस्टम्स की अरेंजमेंट हम किस तरह से करते हैं, ठीक है। जैसे ये स्टार हो गया, इसकी डिज़ाइनिंग से थोड़ा सा आइडिया आप लोगों को हो रहा होगा, राइट। और हमारे जो इंस्टीट्यूशंस होते हैं, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज़ होती हैं, वहाँ पे एक बेसिक डिज़ाइनिंग होती है, बेसिक अरेंजमेंट होता है कंप्यूटर सिस्टम्स का। वो इस तरह से होता है, इस तरह से कंप्यूटर्स कनेक्टेड होते हैं ना सभी, राइट। सो ये भी अरेंजमेंट होती है, ये भी बस टोपोलॉजी होती है। ऐसा नहीं है कि ये डिज़ाइन अच्छा लगता है यूनिवर्सिटी वालों को इसलिए इस तरह से कंप्यूटर्स रखते हैं, ठीक है। उसके पीछे एक रीज़न होता है कि वो लोग टोपोलॉजी को फॉलो करते हैं, ठीक है। सो ये सब हम लोग डिटेल में डिस्कस कर लेंगे। सो नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पे है हमारे पास, जो बेसिक डिफरेंस भी बोल सकते हैं हम Hub और रिपीटर्स में, एंड ये Hub का एक न्यू फीचर भी है, ठीक है। जैसे कि हमने Hub में कहा था कि this is what, this is a multi port system, this is a multi port system, यानी कि इसमें दो से ज़्यादा पोर्ट्स हम लोग कनेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। हब्स में, सॉरी रिपीटर्स में क्या होता है, ये रिपीटर है, सिर्फ यहाँ पे एक डिवाइस है, यहाँ पे दूसरी डिवाइस है, इससे ज़्यादा यहाँ पे पोर्ट्स नहीं होते हैं, ठीक है। बट रिपीटर्स में क्योंकि मल्टीपल पोर्ट्स होते हैं इसलिए ये क्या करता है, इसका एरिया, एरिया ऑफ कवरेज जो होता है वो भी ज़्यादा होता है, ठीक है। सो नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पे है डेटा फॉरवर्डिंग, ठीक है। ये चीज़ भी हम लोगों ने डिस्कस की थी कि जो हब्स होते हैं, ठीक है, ये क्या होते हैं, प्योर हार्डवेयर होते हैं, क्योंकि ये हमेशा काम करते हैं फिजिकल लेयर पे, राइट। फिजिकल लेयर पे काम करने वाली कोई भी चीज़ प्योर हार्डवेयर होती है, इसमें सॉफ्टवेयर का कोई भी रोल नहीं होता, ठीक है। एंड रिपीटर्स में भी सेम चीज़ थी, बट क्या डिफरेंस है यहाँ पे कि जो रिपीटर्स होते हैं, ठीक है, इस तरह से रिपीटर्स होते हैं। अब रिपीटर में ये जो केबल यूज़ हुई है, अगर इस केबल में कोई फॉल्ट आ जाता है, ठीक है, मान लीजिए केबल में कुछ भी छोटा सा कट लग गया या कोई केबल में इंटरनली कोई फॉल्ट आ जाता है, तो रिपीटर क्या करता है, उस चीज़ के बारे में सिस्टम को नहीं बताता है, ठीक है। रिपीटर इतना स्मार्ट नहीं है कि वो एक्नॉलेज करेगा कि हाँ इस वायर में कुछ प्रॉब्लम है, इस वायर में कुछ कट्स लगे हैं। बट क्योंकि Hub जो है वो थोड़ा एडवांस्ड है, ठीक है, हार्डवेयर है पर थोड़ा एडवांस फीचर है इसमें, सो, यहाँ पे रिपीटर सॉरी यहाँ पे Hub क्या करता है एक्नॉलेज कर देता है कि इस वाली वायर में कोई इशू आ गया है एंड प्लीज़ उसे जल्दी से ठीक किया जाए। ओके, इस तरह का कोई एक्नॉलेजमेंट वो दे देगा। ये जितने भी पॉइंट्स मैंने यहाँ पे बताए हैं ये पोर्ट्स नहीं है, सिर्फ ये पोर्ट्स तीन है, वन टू थ्री। ओके, ये जो है ये एडवांस सेंसर्स लगे होते हैं Hub में, जो कि इस तरह के कोई भी इशू होते हैं उन्हें फटाफट से सेंट्रल डिवाइस को बता देते हैं। या फिर हम ये भी बोल सकते हैं कि जो Hub है वो क्या है, वो डेडिकेटेड डिवाइसेस हैं, डेडिकेटेड डिवाइसेस हैं या फिर स्मार्ट डिवाइसेस हैं जो इमीडिएटली कोई भी फॉल्ट होने पे उसे नोटिफाई कर देते हैं। तो डेडिकेटेड डिवाइस है तो आपने ये हमेशा याद रखना है कि जो भी डेडिकेटेड डिवाइसेस होती हैं इसका मतलब है कि उसमें कुछ एडवांस फीचर्स होते हैं। ठीक है, प्रीवियस जो डिवाइस थी उससे अगर कंपेयर करेंगे तो इसमें कुछ एडवांस फीचर्स होते हैं। सो ये जो होती है ना, ये छोटी छोटी लाइट्स भी होती हैं यहाँ पे, ठीक है। सो ये लाइट्स क्या करती हैं, ये ब्लिंक करती हैं, ठीक है। अगर कोई इशू होगा तो ये लाइट्स ब्लिंक करेंगी जिससे हमें आइडिया हो जाएगा। जैसे कि हमारे फ़ोन में मान लीजिए एक छोटी सी लाइट टॉप पे होती है जिससे हमें पता चल जाता है कि कोई मैसेज आया है या फिर हमारे फ़ोन की बैटरी लो है, ठीक है। बिना फ़ोन को टच किए हम लोग उन लाइट से पता लगा सकते हैं कि क्या इशू है। उसी तरह से यहाँ पे भी कुछ एलईडी लाइट्स होती हैं जो ब्लिंक करती हैं, जिनसे कि आइडिया हो जाता है डेवलपर्स को कि हाँ यहाँ पे हमारे Hub में या हमारा जो पूरा नेटवर्क का सेटअप है उसमें क्या इशू है, ठीक है। तो यहाँ पे फॉरवर्डिंग का वही मतलब है जो रिपीटर्स में था कि क्या अगर सिस्टम वन ने सिस्टम थ्री को कोई भी फाइल भेजनी है तो वो Hub के थ्रू फॉरवर्ड करेगा, ठीक है। फॉरवर्ड का सिंपल सा मतलब है कि एक की फाइल यहाँ तक वो फॉरवर्ड करेगा या नहीं करेगा। सो यस, वो फाइल्स को फॉरवर्ड ज़रूर करेगा, ठीक है। सो ये इंपॉर्टेंट है कि हब्स जो हैं वो डेटा पैकेट्स को या किसी भी टाइप की फाइल को, किसी भी चीज़ को, किसी भी फ्रेम को क्या करते हैं, फॉरवर्ड कर सकते हैं, right. So third point we have is filtering. Filtering, okay. And आप लोगों ने ये पॉइंट ध्यान में रखना है कि जितनी भी ये नेटवर्क डिवाइसेस हम लोगों ने डिस्कस की है, जैसे कि हब्स हैं, राउटर, ब्रिजेस, रिपीटर्स, ठीक है, इन सब में ये कॉमन पॉइंट्स होते हैं, जैसे कि फॉरवर्डिंग ये करते हैं या नहीं करते हैं, फिल्टरिंग करते हैं या नहीं करते हैं, इनमें कोलिजन होता है या नहीं होता है, ठीक है। ये सब चीज़ें बहुत ही बेसिक हैं एंड बहुत ही इंपॉर्टेंट है जो कि आप लोगों को याद रखनी है, ठीक है। सो नेक्स्ट पॉइंट है कि क्या हब्स डेटा फिल्टरिंग करते हैं या नहीं करते हैं। सो इन जनरल फिल्टरिंग का मतलब क्या होता है, जैसे अब घर में भी हम लोग क्या करते हैं, फिल्टर्स यूज़ करते हैं, कोई छन्नी यूज़ करते हैं। सो, वहाँ पे ऊपर से कुछ डालते हैं एंड नीचे सिर्फ लिक्विड आता है, ठीक है। सो अनवांटेड चीज़ें जो होती हैं वो बीच में ही रुक जाती हैं, ठीक है। यहाँ से मैंने कुछ डाल दिया, जो चीज़ें हमें चाहिए वो नीचे कंटेनर में कनेक्ट कलेक्ट हो रही हैं, लेकिन जो अनवांटेड चीज़ें थी, जो चीज़ें हमें नहीं चाहिए थी, जो वेस्ट था, वो ये यहीं पे रोक देता है, ठीक है। तो क्या Hub ये काम करते हैं कि अगर फर्स्ट सिस्टम ने थर्ड को कोई फाइल भेजनी है ठीक है, तो क्या Hub हर सब सभी टाइप की फाइल थर्ड को भेज देंगे या फिर वो यहाँ पे कुछ फिल्टर यूज़ करेंगे जिससे कि अनवांटेड फाइल्स जो हैं वो हमारे डेस्टिनेशन तक नहीं पहुँचे। सो जो हब्स होते हैं वो फिल्टर नहीं करते हैं, ठीक है, वो डेटा पैकेट्स को फिल्टर नहीं करते हैं। Hub जो है उसमें ये चीज़ तो हमने बता दी कि इसमें लाइट्स होती हैं, मल्टीपोर्ट होता है कि हाँ ये डेटा पैकेट्स को इजीली फॉरवर्ड कर देता है, ये सब उसमें एडवांस फीचर्स हैं। बट जो फिल्टरिंग है, जो मेन चीज़ होती है फिल्टरिंग, वो हब्स नहीं करते हैं यूज़, ठीक है। हब्स में क्या होता है, अब पहले पहला जो ये है ये हमारा डेस्टिनेशन है, ठीक है, ये हमारा सोर्स है मान लीजिए, ठीक है। थर्ड से फाइल जानी है सिस्टम वन पे या सिस्टम वन से जानी है थर्ड पे, हम कुछ भी बोल सकते हैं, ठीक है। सो ये क्या करेगा, यहाँ से फाइल तो Hub तक पहुँच जाएगी, लेकिन Hub इतना स्मार्ट नहीं है कि वो इसकी जो डेस्टिनेशन है, सॉरी ये जो डेस्टिनेशन है वो क्या कर सकता है, इसकी मतलब इसका एड्रेस इसके पास नहीं होता है। तो ये क्या करता है, Hub के पास जैसे ही पैकेट पहुंचेगा, Hub क्या करेगा, यहाँ पे भी फाइल भेज देगा, यहाँ पे भी भेज देगा एंड यहाँ पे भी भेज देगा, ठीक है। ये तो आप लोग ऐसे समझ लो कि ऐसे काम करता है। एक टीचर है, ठीक है, मेरे पास किसी एक स्टूडेंट की नोटबुक थी, ठीक है, तो सिर्फ क्लास पता थी मुझे कि हाँ ये नाइन्थ क्लास के किसी स्टूडेंट की नोटबुक है। तो मैंने क्या किया, मैंने एक स्टूडेंट को बुलाया एंड उसे बोला कि ये नाइन्थ क्लास है एंड नाइन्थ क्लास में जाओ और ये नोटबुक दे दो, ठीक है। तो वो बच्चा क्या करता है, वो पर्टिकुलर जाके वहाँ पे क्लास में ये नहीं पूछ रहा कि ये नोटबुक किसकी है या ना, ना तो उसने क्या किया, नाइन्थ क्लास में किस स्टूडेंट की बुक है उसका नेम भी नहीं उसने पढ़ा, रोल नंबर भी नहीं पढ़ा, कुछ भी नहीं पढ़ा, ठीक है। वो सिंपल गया और नाइन्थ क्लास में जा कर के हर एक बच्चे को वो बुक दिखा रहा है कि हाँ ये आपकी है, ये आपकी है, ये आपकी है, कुछ भी नहीं पूछ रहा है। ना उसने ये पूछा कि क्या ये बुक आपने दी हुई थी टीचर को, अगर वो डायरेक्टली पूछ लेना कि किस स्टूडेंट ने इस सर को या इस मैम को ये बुक दी हुई थी तो भी इजी हो जाएगा, या फिर वो नेम रोल नंबर बुक में देख ले तो भी इजी हो जाएगा। बट ये स्टूडेंट ने क्या किया, इन्होंने कुछ भी नहीं किया, ये बस चले गए और हर एक के पास जा कर के वो बुक देने लग गए कि ये आपकी है, ये आप रख लो, ठीक है। वैसे ही काम Hub करता है। यहाँ से कोई फाइल भेजी, इसे पता नहीं है एग्जैक्टली कि फ़ाइल कहाँ पे जानी है, ये क्या करता है, हर एक डिवाइस पे, हर एक जो भी सिस्टम के साथ कंप्यूटर्स कनेक्टेड होंगे, हर एक पे जाके उसको फॉरवर्ड कर देगा, ठीक है। सो ये फॉरवर्डिंग ज़रूर करता है लेकिन ये फिल्टरिंग नहीं करता है, ठीक है। तो ओवरऑल हम लोग ये भी बोल सकते हैं कि जो फॉरवर्डिंग भी करता है ये भी वेस्ट ही है एक तरह से। वेस्ट क्यों है, क्योंकि जहाँ पे पैकेट फॉरवर्ड करना था वहाँ पे तो ये पता नहीं कब पहुँचेगा, ठीक है। मान लीजिए बीस कंप्यूटर सिस्टम्स हैं एंड जो लास्ट सिस्टम है, बीसवां सिस्टम है, वहाँ पे हमारे पास फाइल देनी थी, तो Hub क्या करेगा, पहले एक से शुरू करेगा, दो तीन चार, तो जहाँ जो प्रॉपर डेस्टिनेशन है फाइल की वहाँ तक फाइल पहुँचने में तो ये बहुत ज़्यादा टाइम लगा देगा, ठीक है। तो हम कहीं ना कहीं ये भी बोल सकते हैं कि Hub जो है इतना स्मार्ट डिवाइस नहीं है, ओके।
एंड ये जो फिल्टरिंग वाला सेशन है यहाँ पे, ये क्यों होता है? क्योंकि हब्स क्या होते हैं, ये फिजिकल डिवाइस होती है, यहाँ पे कोई सॉफ्टवेयर नहीं है। अगर यहाँ पे कोई बिल्कुल थोड़ा सा भी कुछ सॉफ्टवेयर की वर्किंग होती तो ये रहता कि जो डेस्टिनेशन का सोर्स एड्रेस है, सॉरी जो डेस्टिनेशन का मैक एड्रेस है, आईपी एड्रेस है, जो भी ये स्टोर करता, ठीक है, तो अगर उसके पास प्रॉपर एड्रेस होता वो इजीली वहाँ पे क्या कर सकता था, उस पर पहुँच सकता था, उस पर डेटा पैकेट को पहुँचा सकता था, ठीक है। लेकिन क्योंकि ये प्योर हार्डवेयर डिवाइस है तो इसके पास कोई इतनी कैपेसिटी नहीं है कि ये किसी का मैक एड्रेस या आईपी एड्रेस रखे एंड वहाँ तक फाइल्स को पहुँचा दे, ठीक है। इसी वजह से ये होता है कि Hub क्या करते हैं, जित नेटवर्क में जितनी भी डिवाइसेस कनेक्ट होती हैं सभी को पैकेट्स फॉरवर्ड कर देते हैं, ठीक है। तो इसकी वजह से एक और इशू हो जाता है, वो ये है कि ट्रैफिक बहुत ज़्यादा हो जाता है इस सिस्टम पे। अब देखो, एक फ़ाइल को पता था कि मैंने पहले से तीसरे पे पहुंचना है, ठीक है, लेकिन फिर भी वो फाइल पहले चौथे पे गई, तीसरे पे गई, दूसरे पे गई, ठीक है, तो क्या हो गया, ट्रैफिक तो होगा ही ना। अब एक ही पैकेट बिना मतलब से पूरे यहाँ पे नेटवर्क पे घूमता जा रहा है तो ट्रैफिक होगा ही, एंड जितना ज़्यादा ट्रैफिक होगा उतना ही कोलिजन होगा, ठीक है, उतना ही ज़्यादा कोलिजन होगा। सो, जो हब्स होते हैं उनमें कोलिजन भी अकर होता है। कोलिजन का यही मतलब है ना कि बहुत सारी फाइल्स हैं वो आपस में टकरा रही हैं, ठीक है। पहली फाइल यहाँ से यहाँ जा रही थी, दूसरी यहाँ से यहाँ जा रही थी, तो नेटवर्क जो होता है हमारा वो बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है इंटरनली। अब इतने ज़्यादा पैकेट्स वहाँ पे अंदर ही घूमते रहेंगे, किसी को पता ही नहीं है कि कहाँ जाना है, वो बस ऐसे ही है कि तुक्के से ही यहाँ वहाँ घूमते जा रहे हैं, ठीक है। सो वो प्रॉब्लम्स तो क्रिएट करेगा ही करेगा, right. So this is about the basic introduction related to hub. And आप लोगों को यहाँ पे ये पॉइंट्स याद रखने हैं कि ये फॉरवर्डिंग करता है, फिल्टरिंग नहीं करता है, एंड कोलिजन भी इसमें बहुत हायर लेवल पे होता है। Okay, so I hope you understand all these points. Thank you.